टाक्सी से भाई मेरे लगे 106 दिरम इसके लिए एक पर्मिट जहीं होता है वह लाइसेंस वाला जो वह ओनलाइन अपलाई हो जाएगा तो ओनलाइन अपलाई हो जाएगा और आला काम निप्टा लिया तो भाई दोस्तों यह जो स्कूटर वाला सिस्टम है ना जो बंदे या ब्लॉग में आशा करते हैं आप सभी लोग खुशल बंगल से होंगे तो दोस्तों आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है दुबाई की टैक्सी से तो क्योंकि मुझे जरा कहीं ऑफिस जाना था तो आज मैं ऑफिस जा रहा हूं आज मैं शाम कोई बाकी इसके बाद तो मिल पाऊंगो क्योंकि भाई पूरा दिन लग जाएगा ओफिस में तो मैंने का चलो ब्लॉग को स्टार्ट तो कर दे ठीक है तो यह कुछ नजारा है कि बाहर का अभी जो हम जा रहे हैं यह मैंने कैब बुक की हुई है और अब जो है थर्टी मिनिट्स और लगेंगे इस ल लेकिन मुझे थोड़ा जल्दी पहुंचना था इसलिए मैंने वह टैक्सी की देखो भाई यह टुक्टुकी सीखा ना मैं तुम्हें रेट और वह पता करके बताऊंगा इलेक्रिक वाली है यह देखो यह क्या करते हैं लोग दुबाई में जासे कि अब पैदल चल-चलके टांगे तुड़ाने से बढ़ी है ना यह ले लेते हैं यह देखो हर जगा खड़ी भी मिलेगी तुम्हें इसका रेंट पता करूंगा और पूछूंगा यह किसकी खड़ी है यार यह देखो यह जुगार सा तो भाई यह यह है कुछ इलेक्रिक स्कूटर टाइप सा यह ल और यह लग यह दो बोलो यह अपने साथ ही है देखो कल इनकी वाप इसकी लाइट तो आज रात को घुतना घुम सके गूम लें अब इनको थोड़ा काम है चलो भाई काम देख लेते हैं कहां पर है इनी के पास है क्या यह इनसे यार इनके भीया यह आपका है यह रेंट पर मिलता है क्या यह रेंट पर मिलता है यह कैसे यह खरीदा हुआ अपना एक कितने का आब यह क्या इस के लिए लाइसेंस के लिए नहीं वह गड़ी वाले लाइसेंस के लिए नहीं कुछ परना चाहिए तो लोगों को इंफोर्मेशन मिल जाएगी कहा कौन सी साइट पर मतलब मुल सकता है आठीए साइट दुबाई अच्छा इसमें स्कूटर परमिट अच्छा तो भाई दोस्तों देख लो यह मैं बता रहा था आपको कितने का तो यह इसका प्राइस तो नहीं बता 300383 800 3800 वागी गुना कर ले जु और मीट जी होता वह लाईस वाला तो ओनलागी हो जाएंगा और आपको यह यह स्कूटर मिल जाएगा वह ओनलाइन अच्छा और उसके बाद चलाओ नहां मर्दिया से अगर आपको जाकत चाहिए है हलमेच चाहिए अच्छा और तो यह एक बार चार्जिंग करने पर कितना चलता है थेतन प्रिआप नहां कि आपको यहां कि तफ दथ तर्डनी और तेने कक AWSश्अद प्रेश चैन से की कि में लेख ओक टाबपे लुए जादर Дढ़क तो भाई 10,000 से 15,000 दिरम में कार भी ले सकते हो पर उसके लिए दुबाई का लाइसेंस है इसके लिए लाइसेंस का इतनी बसड नहीं है यह लिया और वो पर मिट सा निकाला और चलाया आपको दिखाऊंगा रस्ते में क्यासे चलता है और वह आपने देखा ही है मेरी वीडि तो इजी ली साइड बतली गलियों से निकलते वे कहीं मर्जी गुम सकते हो ऐसे जैसे अब हम गुम रहे हैं ना भाई टांगे दुखने लगी मतलब कि जूते भी जवाब देगे ठीक है तो यह था वो अभी अच्छा बार चला गया वो स्कूटर तो ठीक है प्रदर थैंक है यह जुगार सा भाई आपका वो काम हो गया और वाई यह वाई देखो इतने में हम वीडियो बना रहे थे इन्होंने अपला काम निप्टा लिया तो भाई दोस्तों यह जो स्कूटर वाला सिस्टम है ना जो बंदे यार मतलब आवो यह जा रहा हो देखो इसके लिए आ और अब तुम देखो आब वह गया वह वह जया और हम देखो कैसे तांगे तुडाते वे जा रहे हैं कदम पर कदम पर कदम जूते भी बस हमें गालियां दे रहे होंगे कि इतना वेट क्यों डाल रहा है तू हमारे उपर ठीक है तो भाई यह देखो अब हम यहां से अगर जा रहे हैं तो गाड़ियां रुक जाती है यह तो सिस्टम सही है यहां पर तो यह था वो इलेक्ट्रिक स्कूटर का जुगाड आपको प्राइस भी पता चल गया यह थोड़ा एक्सपेंसी वाला था इससे सस्ते भी मिल जाते हैं ठीक है तो आप देखो कि अगर आता हूं आपको भाई जल्दी वह ट्राफिक खुल गया जल्दी आओ दोस्तों यह देखो यहां से ना यह निकलने का रास्ता और यह सब यह आपने देखा होगा क्या से वह जाते हैं और वह सब पहले भाग के चले गए क्योंकि वह ग्रीन सखनल रखा इस अब यह हमारे को जल्दी जल्दी पार करने है ठीक है यह दिखो आगे वाला स्खनल भी ग्रीन खतम होने वाला जल्दी जल्दी आओ भाई तो आब आप आप कि यहां पर जो है अब आगे का वो सिगनल है वो आगे का सिगनल खुल गया अब हम आगे का क्रॉस कर रहे हैं तो भाई यह यहां पर रूल के हिसाब से चलता जो कि आपको फॉलो करना चाहिए ठीक है अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आगे का आगे भी भाई आसे खुला हुआ आगे का भी आसे खुला हुआ और जल्दी नहीं हो भाई थोड़ा सा टाइम रह गया और यह देखो सब ट्राफिक रुक गया है ठीक हा हवा हवा बहुत मस चल रही है हां तो यह जिसमें यह ट्रा मतलब कि क्या लोगी इस तरीके से क्लियर होता है अब हमारा होस्टल है उस तरफ तो भाई देखा आपको ट्राफिक सिस्टम भी दिखा दिया कि किस तरीके से यह ट्राफिक क्लियर होता है ठीक है तो भाई अच्छा एक और बाद बताओं अब भी क्या चल रहा है फरवरी आज फर्वरी तो खतम हो गए समझो फर्वरी खतम होगे ना अब इंडिया में जो मौसम है कि शाम को ठंड होती है हलकी ठंडी हौगा भाई सेम है सेम सेम लग रहा है यहां पर भी बस वही गर्मियों में यार दुबाई थोड़ा गर्मी के लिए बद्राम है वह गर्मियों म है तो जिनको गर्मी से यह सोड़ा सा वोता दा किया गर्मी होगी तो उनके लिए अच्छी कपर यह है कि भाई इतनी भी करमी नहीं नहीं है ठीक है रात के बच चुके हैं अभी 10-11 वजे का दाइम रहा है तो ऐसे टैल ने निकला था मैं थोड़ा सा तो मुझे रास्ते में दिखा बाइक सिस्टम मैंने का आपको भी दिखाता है चलूंग यह देखो बाइक करीम अप करीम आप यह दुबई में चलती है जासे सिंगापूर मलेशिया थाइलेंड में ग्रैब चलती है ना ऐस सिस्टम होगा तो यह क्यों रख कोड़ कंकरना है और भाई आप ये बाइक ले सकते हो और पता क्या यह ना बहुत काम आती वह बहुत काम दुबई में मतलब दुबई सही है लोकल गूमने के लिए सही है लेकिन चलना बहुत पड़ता है यार पैदल तो है ना यह हिसाब होगा वह आप उस पर आप पर दिख जाएगा यह देखो अल दहरी पब्लिक बिल्डिंग यह दो बिल्डिंग का नाम लिखा हुआ बाकी यह देखो आप यह पूरा जगा जगा बने हुए हैं तो मैंने सोचा कि आपको दिखा दूं भाई यह भी एक ऑप्शन हो सकता जोन से लोंडे खुंडे आते हैं ना वह भाई कहने की बात है आप पचे जितने मर्दी वहां जिम जूं करके आजे यहां पैदल चलके ना जूतों में भाई दुखने लग जाते हैं यह बता है आपने नहीं यह आप बताओ या रही मैं भूल जाता हूं प्राइस का आप और खाने का मैं वैसे आपको एक बाप बता दू वह आपने यूटीब वीडियो में देखा ही होगा एक दिनम में भी खाने मिलती हैं बहुत सारी चिकन चुकन आइटम यह ठीक है और मतलब जितना पचाथ दिनम सतर दिनम भाई महंगे से महंगा भी आए यहां पर सारा कु ठीक है तो दोस्तों आशा करता हूं आपको आज का व्लॉग भी अच्छा लगा होगा और आप इस दुबाई सीरीज को बहुत सारा प्यार देंगे आपका भाई बिल्कुल दिल से बना रहा हूं तो चलिए दोस्तों अपना ख्याल रखेगा इस व्लॉग में आज के लिए इतना ही अब कल से धमागेदार व्लॉग की सीरीज और शुरू होगी दोवई सीरीज में ही उसके लिए स्टेट टून एंड चैनल को सब्सक्राइब करते रहे शेर करती जाए लाइक करते जाए अपना ध्यान रखे खुश रहे आवाद रहे